Hello students, welcome to the mobile course of Competition Community and with the subject of Indian Geography, I am with you Akash Singh. In this video, we are going to start physical division of India, but in this video, we will discuss only introductory part of this topic. सिर्फ introduction देखेंगे इस पार्ट में हम, रिमेनिंग जो पार्ट होगा फिजिकल डिवीजन का वो रिमेनिंग पार्ट्स में आप तक पहुंच जाएगा। फिजिकल डिवीजन वाले टॉपिक के वीडियो को देखने से पहले ये इंट्रोडक्टरी पार्ट देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगे जो एक तरीके से फाउंडेशन का काम करेंगे, जिसके बेस पर आप फिजिकल डिवीजन को काफी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और याद भी रख सकते हैं। देखिए, अगर किसी टॉपिक को हम समझते हैं तो उसे याद रख पाना बहुत ही आसान होता है। तो रेदर देन किसी टॉपिक को आप रटें, उससे बेहतर होगा कि आप उस टॉपिक को समझें। रटने की जरूरत बहुत कम पड़ेगी, पड़ेगी तो जरूर लेकिन बहुत कम पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए इंट्रोडक्टरी पार्ट शुरू करते हैं। फिजिकल डिवीजन पढ़ेंगे हम। क्यों पढ़ना पड़ता है फिजिकल डिवीजन? फिजिकल डिवीजन कहने का मतलब ही क्या है, पहले तो यही समझ लेते हैं। फिजिकल डिवीजन कहने का मतलब यह है कि जो इंडिया का आप नेचुरल मैप देखते हैं या फिर नेचर के द्वारा बनाया गया जो आप इंडिया देखते हैं, उसके डिफरेंट डिफरेंट टोपोग्राफिक वेरिएशंस को आप पढ़ेंगे। टोपोग्राफिक वेरिएशंस कहने का मतलब क्या है? Mountains, plains, coastal plains, islands, इनके बारे में आप पढ़ाई करने वाले हैं। क्योंकि ये जो डिफरेंट टोपोग्राफिकल वेरिएशंस इंडिया पर आपको दिखेंगे, इन टोपोग्राफिकल वेरिएशंस के अकॉर्डिंगली ही ज्योग्राफी के अदर कंसेप्ट भी बिल्ड होते हैं। आप जब फिजिकल डिवीजन पढ़ेंगे तो फिजिकल डिवीजन को समझने के बाद, इंडिया के लैंड फॉर्म्स, इंडिया के रिलीफ्स को समझने के बाद आप इंडिया में बहने वाले रिवर्स और रिवर सिस्टम्स को भी काफी अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। और ये रिलीफ और टोपोग्राफी की वजह से जिस तरीके का क्लाइमेटिक वेरिएशन होता है वो क्लाइमेटिक वेरिएशन भी आपको समझ में आएगा। सॉइल्स के जो आप डेवलपमेंट देखते हैं अलग-अलग जगहों पर, अलग-अलग वैरायटीज के सॉइल, अलग-अलग वेरिएशन, अलग-अलग क्वालिटी प्रॉपर्टीज के सॉइल, उसे समझने के लिए भी ये काम आएगा। इस फिजिकल डिवीजन को समझने के बाद आप इंडिया के डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेजिटेशन को भी समझ सकते हैं। ओवरऑल अगर मैं कहूं तो ज्योग्राफी के जितने भी टॉपिक्स आप पढ़ेंगे इस सिलेबस पर, उन सारे टॉपिक्स को समझने के लिए एक फाउंडेशन की तरह काम करता है फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, और you can say physical division of India, और you can say different kinds of topographical variations in India. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस टॉपिक की, physical devision of India, इसके इंट्रोडक्शन की शुरुआत करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के टॉपिक की। तो हमने क्या कहा कि हम फिजिकल डिवीजन पढ़ने वाले हैं। देखिए, मोटा-मोटी तौर पर काफी इलेबोरेटिव तरीके से हम आगे बढ़ेंगे तो जरूर, लेकिन एक इंट्रोडक्शन यहां पर देख लेते हैं। इंडिया के फिजिकल डिवीजन को मेनली फाइव पार्ट्स में, फाइव कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, कैटेगराइज किया जाता है। जब इंडिया के आप फिजिकल मैप को आप देखें या फिर नेचुरल मैप को आप देखें तो इंडिया का जो सबसे नॉर्दर्न पार्ट आपको देखने को मिलेगा ये माउंटेनियस पार्ट है, ठीक है, पहाड़ों वाला एरिया है ये। यहां पर आपको माउंटेन्स दिखेंगे, हिल्स दिखेंगे, आपको गॉर्ज दिखेंगे। तो इस पार्ट को एक अलग डिवीजन के तौर पर कंसीडर किया जाता है और इस पार्ट को कहा जाता है नॉर्दर्न माउंटेन्स। क्लियर है? तो सबसे पहला जो आपको क्लासिफिकेशन मिल गया इंडिया के फिजिकल डिवीजन का, वो क्या है? नॉर्दर्न माउंटेन्स। ठीक है, नॉर्थ से साउथ हम आएंगे तो इसलिए सबसे पहले हमने नॉर्थ वाले फिजिकल डिवीजन का नाम किया नॉर्दर्न माउंटेन्स। ठीक है, नॉर्दर्न माउंटेन्स को पढ़ने के बाद या नॉर्दर्न माउंटेन के जब आप सदर्न पार्ट में आएंगे तब आप एक different kind of, uh, physical part को देखेंगे जो माउंटेनियस नहीं है बल्कि प्लेन है, उसकी हाइट नहीं है ज्यादा, और इस पार्ट को आप क्या कहेंगे, ये पार्ट बन जाएगा नॉर्दर्न प्लेन। क्लियर है? तो ये आपको सेकंड पार्ट दिखेगा at southern part of Himalaya, और इसे आप क्या कहेंगे, इसे आप कहेंगे नॉर्दर्न प्लेन। ठीक है, उत्तरी मैदान भी कहा जाता है इसे हिंदी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो पार्ट हमने देख लिया, एक नॉर्दर्न माउंटेन और एक हो गया नॉर्दर्न प्लेन। उसके बाद आपको उसके सदर्न पार्ट पर एक ट्रायंगुलर शेप का फिजिकल पार्ट दिखेगा और इस ट्रायंगुलर शेप के फिजिकल पार्ट को हम पढ़ते हैं थर्ड फिजिकल डिवीजन के रूप में, और इसका नाम क्या है, इसका नाम है पेनिनसुलर इंडिया। पेनिनसुलर इंडिया भी आप कह सकते हैं या फिर आप इसे पेनिनसुलर प्लेट्यू भी कह सकते हैं। क्लियर है? तो ये तीन पार्ट हो गया। चौथा पार्ट क्या होगा, जब आप ये पेनिनसुलर प्लेट्यू देखेंगे तो पेनिनसुलर प्लेट्यू के वेस्टर्न साइड और ईस्टर्न साइड पर कोस्ट में आपको एक प्लेन दिखेगा और इसे एक फर्दर कैटेगरी में हम रखते हैं जिसका नाम हम क्या देते हैं, कोस्टल प्लेन्स ऑफ इंडिया। ठीक है, ये कोस्टल प्लेन सिर्फ आपको ईस्टर्न साइड पर नहीं दिखेगा, बहुत ही नैरो लेकिन दिखेगा जरूर कहां पर, वेस्टर्न पार्ट में भी। ईस्टर्न साइड का जो कोस्टल प्लेन होगा वो काफी डेवलप्ड दिखेगा, काफी वाइड दिखेगा, बट वेस्टर्न साइड में भी आपको कोस्टल प्लेन देखने को मिलता है। तो इस तरीके से ये चार फिजिकल डिवीजन आपने देख लिया। जो सबसे लास्ट फिजिकल डिवीजन हम यहां पर डिस्कस करेंगे that is island groups. Arabian Sea के आइलैंड ग्रुप्स और यू कैन से लक्षद्वीप और बे ऑफ बंगाल के आइलैंड ग्रुप्स और you can say Andaman and Nicobar island group will be fifth category of physical division. तो पांचवा जो पार्ट होगा, फिफ्थ जो कैटेगरी होगा, उसे आप किस नाम से पढ़ेंगे, तो you will discuss this Fifth physical part as island groups. ठीक है, तो इस तरीके से ये पांच पार्ट पर इंडिया के फिजिकल डिवीजन किए जाते हैं। सबसे पहला northern mountain, then northern plain, third part will be peninsular plateau, fourth part will be coastal plain and last and fifth part will be island groups. तो पर्टिकुलरली हर एक पार्ट का हम डिटेल में स्टडी करेंगे विद क्वेश्चन पैटर्न। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं पर्टिकुलरली हर एक फिजिकल डिवीजन की। लेकिन उसके पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि ये जो भारत आप देख रहे हैं, ये जो फिजिकल इंडिया आप देख रहे हैं, ये ऐसा बना ही क्यों, ऐसा दिखता कैसे है? यहां पर ग्रीन पार्ट, मतलब ऐसा क्या हुआ कि आपको नॉर्दर्न साइड पर माउंटेन दिखा, फिर प्लेन्स दिखे, पेनिनसुलर प्लेट्यू दिखा, कोस्टल प्लेन्स दिखे, आइलैंड ग्रुप्स दिखे, मतलब कुछ ना कुछ तो ऐसे इवेंट्स हुए होंगे, ऐसे घटनाएं हुए होंगे, ऐसे इंसिडेंट्स हुए होंगे जिसकी वजह से आज हमें इस तरीके का भारत दिखता है। देखिए, जब से अर्थ का ओरिजिन हुआ है तब से लेकर आज तक आपको पता है कि अर्थ का ओरिजिन 4.6 बिलियन ईयर अगो या you can say 4500 million year ago पहले हुआ था। तब से लेकर आज तक डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर कुछ कुछ इवेंट अर्थ पर हुए। उन इवेंट की वजह से पूरे वर्ल्ड में और इंडिया में भी कुछ यहां पर इंपैक्ट पड़े और उन इंपैक्ट्स की वजह से ही हमें इस तरीके का भारत दिखता है, ये फिजिकल मैप ऑफ इंडिया दिखता है। तो इस चा-, पा-, चारों पांचों फिजिकल डिवीजन को समझने के लिए हमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल का हेल्प लेना होगा। हमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल के साथ साथ बढ़ते हुए ये देखना होगा कि कौन-कौन से टाइम पीरियड पर कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे जिसके इंपैक्ट से आज हमें इस तरीके का भारत देखने को मिलता है। So what we will do, we will discuss geological time scale to understand this physical map of India. So let's start with geological time scale. तो geological time scale, ठीक है, टाइम स्केल है, आपको यहां पर अर्थ के ओरिजिन से लेकर अभी तक की पूरी टाइम स्केल और उन सारे टाइम स्केल पर क्या इवेंट हुए थे उस पर आप डिस्कशन करने वाले हैं। मेजरली उन इवेंट पर डिस्कशन होगा जिसका इंपैक्ट इंडिया में पड़ता है, क्योंकि हम Indian Geography पढ़ रहे हैं तो हम उन इवेंट्स के बारे में मेजरली डिस्कशन नहीं करेंगे जिसका इंपैक्ट इंडिया पर देखने को नहीं मिलता, वर्ल्ड के और कंट्रीज पर देखने को जरूर मिलता होगा। लेकिन हम सिर्फ उसी इंपॉर्टेंट इवेंट्स को यहां पर कंसीडर करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं जिसका इंपैक्ट हमें इंडिया के फिजिकल मैप में देखने को मिल रहा है या फिर आपको इंडिया की ज्योग्राफी में देखने को मिल रहा है। देखिए, geological time scale can be categorised into four parts. देखिए, ये आप देख रहे होंगे era, period, epoch and age. ठीक है, ये सारे टाइम स्केल को डिनोट करने वाले ही टर्मिनोलॉजी हैं। जब हम टाइम स्केल लेते हैं अराउंड 1000 टू 1500 मिलियन ईयर अगो तक का, मतलब इतने लंबे समय की जब बात की जाती है तो इतने लंबे समय को हम डिनोट करते हैं एरा बोलकर, ठीक है। फिर उसके बाद जब इसी 1000 टू 1500 मिलियन ईयर अगो तक का जो टाइम पीरियड है उसे सब कैटेगराइज किया जाता है, उसे और छोटा किया जाता है, तो और छोटा किया जाता है लगभग 100 टू 150 मिलियन ईयर अगो तक का। तो इतने लंबे टाइम पीरियड को हम पीरियड बोल के डिनोट करते हैं, पीरियड बोलकर बुलाते हैं, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि एरा एक ज्यादा टाइम पीरियड वाला ड्यूरेशन है, पीरियड कंपैरेटिवली कम है, या फिर पीरियड सब कैटेगरी है किसका, एरा का। फिर पीरियड का सब कैटेगरी कौन आ जाएगा, तो इपोक। तो इपोक में क्या किया जाता है, तो इपोक में 10 टू 20 मिलियन ईयर अगो के ड्यूरेशन को कंसीडर किया जाता है, ठीक है। और इस इपोक का भी फर्दर आप सब कैटेगरी जब करेंगे तो आपको ये थाउजेंड्स पर देखने को मिलेगा, मतलब जो ईयर पर बात हो रही है वो ईयर कितने लंबे ड्यूरेशन का होगा, तो 1000 ईयर का होगा। तो इस हिसाब से सबसे बड़ा ड्यूरेशन डिनोट करता है एरा, ठीक है। फिर उसके बाद डिनोट करता है पीरियड, और फिर उसके बाद डिनोट करता है इपोक। तो इस तरीके से आप इस टाइम ड्यूरेशन के हिसाब से आपने एक ये सीक्वेंस बना लिया। तो सबसे बड़ा होता है एरा, उसके बाद पीरियड, और सबसे छोटा होता है एज। क्लियर है? तो कितने प्रकार के एरा पर इस पूरे जियोलॉजिकल टाइम स्केल को कैटेगराइज किया गया है और हर एक एरा को कितने पीरियड पर कैटेगराइज किया गया है, तो जरा उस पर भी हम बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले प्री कैम्ब्रियन आता है, ठीक है, प्री कैम्ब्रियन एरा। एरा को चार पार्ट में डिवाइड किया गया, pre Cambrian era, Paleozoic era, Mesozoic era and at last and recent one is Cenozoic era. Clear है? तो सबसे पहले प्री कैम्ब्रियन एरा आता है। उस प्री कैम्ब्रियन एरा पर तीन पीरियड सब कैटेगराइज्ड होते हैं, ठीक है। First one is Azoic, then Archean and then Proterozoic. Clear है? पेलियोजोइक एरा पर छह पीरियड देखने को मिलेंगे, Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous and Permian. और मेसोजोइक एरा पर आपको तीन पीरियड सब कैटेगराइज होते हुए दिखेंगे, that is Triassic, Jurassic and Cretaceous. And Cenozoic era पर आपको टर्शरी और क्वाटरनरी पीरियड देखने को मिलेगा। ये जो सारे आपने एरा देखा, इसमें सबसे ओल्डेस्ट एरा कौन सा होगा, that is pre Cambrian era. लगभग 4500 मिलियन ईयर अगो से लेकर 600 मिलियन ईयर अगो तक का ये पूरा का पूरा प्री कैम्ब्रियन एरा का मामला दिखेगा। क्लियर है?
तो सबसे oldest one is pre Cambrian era, then Paleozoic era, then Mesozoic and then Cenozoic. तो अब इतने सारे आपने पीरियड देख लिए। अब हर एक पीरियड पर कुछ ना कुछ इवेंट अर्थ पे हुआ है और हर एक पीरियड पर जो इवेंट हुआ है उसकी वजह से अर्थ में जितने भी कंट्रीज हैं या फिर अर्थ के फिजिकल पार्ट पर कुछ हमें इंपैक्ट भी देखने को मिला है। लेकिन क्या हम सभी को डिस्कस करने वाले हैं? तो नहीं, हम सिर्फ उसी पीरियड के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जिस पीरियड पर ऐसे इवेंट हुए हैं जिसका इंपैक्ट इंडिया की ज्योग्राफी पर देखने को मिलता है। जैसे कि प्री कैम्ब्रियन एरा के आर्कियन पीरियड पर हम डिस्कशन करेंगे। अंडरलाइन हुआ है तो जो जो अंडरलाइन हुआ है वो ऐसे ही पीरियड है, ठीक है। पैलेोजोइक एरा पर हम सिलुरियन, कार्बोनिफेरस और पर्मियन पीरियड के बारे में बात करेंगे। मेसोजोइक एरा पर हमें क्रिटेशियस टाइम पीरियड और जुरेसिक टाइम पीरियड दोनों में ही कुछ ऐसे इवेंट होते हुए दिखे हैं जिसका इंपैक्ट इंडिया में पड़ा है। और फिर उसके बाद सेनोजोइक एरा के दोनों ही पीरियड पर इंडिया में बहुत बड़ा कुछ हमें इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो चलिए ऐसे बारी-बारी से हम इन सारे पीरियड, उनके इवेंट और इंडिया पे इंपैक्ट को हम समझते चलेंगे और तब हम समझेंगे कि जैसा हम फिजिकल मैप आज इंडिया का देखते हैं, नेचुरल इंडिया हम देखते हैं, वो आखिर बना ही कैसे। So let's start with pre Cambrian era के आर्कियन पीरियड, ठीक है। आर्कियन पीरियड आपको टाइम पीरियड दिख रहा होगा बहुत पुराना, 2500 million year ago to 600 million year ago. ये बहुत पुराना टाइम है, ये प्री कैम्ब्रियन टाइम का पीरियड है। देखिए इस टाइम पर इंडिया के रेस्पेक्ट में कुछ मेजर इवेंट नहीं, लेकिन वर्ल्ड के रेस्पेक्ट पर मेजर इवेंट जरूर हुआ था और इंडिया भी उससे अछूता नहीं था। और वो क्या था इंपॉर्टेंट इवेंट कि इस आर्कियन पीरियड पर हम अर्थ के सबसे अपर मोस्ट पार्ट को सॉलिडिफाई होता हुआ देखते हैं, क्रस्ट बनता हुआ देखते हैं। देखिए इसके पहले जितने भी पीरियड आप देखेंगे, ठीक है, एजोइक पीरियड, उस टाइम तक आप अर्थ पर एक सॉलिड पार्ट नहीं देख रहे थे। देखिए अर्थ बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल था उस समय, ठीक है, बॉम्बार्डमेंट हो रहे थे, लावा सरफेस पर आ रहे थे, उथल-पुथल मचा हुआ था और उस समय आपको एक सॉलिड पार्ट नहीं दिखा था। आर्कियन पीरियड वो पीरियड बनता है जहां पर अर्थ का अपर मोस्ट पार्ट एक सॉलिड फॉर्म पर कन्वर्ट होता है, जिसे आप कहते हैं क्रस्ट, ठीक है। तो आप ये समझ सकते हैं कि इंडिया या फिर वर्ल्ड के जितने भी यहां पर सॉलिड पार्ट दिखे, जो जमीन दिखी, जो सॉलिड पार्ट दिखा आपको क्रस्ट, वो इसी आर्कियन टाइम पीरियड पर बनता है। तो इस तरीके से आप इस इमेज में भी इसे समझ सकते हैं कि आप ये देख रहे होंगे कि कॉन्टिनेंट फॉर्म हुआ, क्लियर है, और साथ ही साथ ओशियनिक क्रस्ट भी यहां पर फॉर्म हो चुके हैं।
क्लियर है? अब क्रस्ट के नीचे क्या आता है? मेंटल। मेंटल के नीचे क्या आता है? कोर। बस उसमें हम डिटेलिंग में नहीं जाएंगे क्योंकि वो रिक्वायर्ड नहीं है Indian Geography में। ठीक है, तो ये जो आप अपर मोस्ट पार्ट देख रहे हैं, ये अपर मोस्ट पार्ट, इस पार्ट का फॉर्मेशन होता है आर्कियन पीरियड पर। क्लियर है? और फिर उसके बाद जो सॉलिड फॉर्म आपको मिला उसे ही आप क्या कहते हैं? क्रस्ट या फिर upper most part of earth. Clear है? जब क्रस्ट और अपर मेंटल को कंसिडर कर लिया जाता है, ठीक है, अर्थात मेंटल का वो वाला पार्ट जो सॉलिड पार्ट है, इनको कंसिडर कर दिया जाता है, तो इसे ही क्या कहा जाता है? प्लेट्स। ठीक है, भूपर्पटी कहते हैं हिंदी में, प्लेट्स फॉर्म होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आर्कियन पीरियड पर हमें फॉर्मेशन ऑफ क्रस्ट देखने को मिलेगा, अर्थात भारत की जो जमीन है वो भी जमीन इसी टाइम पीरियड पर बनती हुई दिखती है। क्लियर है? समय की घड़ी आगे बढ़ती है और फिर उसके बाद हम पहुंचते हैं कहां पर? सिल्यूरियन पीरियड पर। देखिए सिल्यूरियन पीरियड किसका था, कौन से एरा का था? तो सिल्यूरियन पीरियड जो था वो था पेलियोजोइक एरा का। ठीक है, प्री कैम्ब्रियन एरा खत्म हुआ और उसके बाद पेलियोजोइक आया। पेलियोजोइक के एक दो पीरियड के बाद सिलुरियन पीरियड आता है, जिसका टाइम ड्यूरेशन हमें देखने को मिलता है 443 million year ago to 417 million year ago. ये इसकी ड्यूरेशन है। क्लियर है? अब इस सिलुरियन टाइम पीरियड पर बहुत ही मेजर इवेंट्स टेक प्लेस करते हैं, बहुत ही मेजर इवेंट्स होते हैं जिसका बहुत बड़ा इंपैक्ट इंडिया की ज्योग्राफी पर और you can say India के फिजिकल डिवीजन पर देखने को मिलता है। तो क्या इवेंट हुए थे? तो इस सिलुरियन पीरियड पर कोलिजन ऑफ थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट हुआ था। ठीक है, थोड़ा सा हम कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की तरफ शिफ्ट होते हैं। देखिए, पूरी की पूरी पृथ्वी इस समय तक लगभग 200 मिलियन ईयर अगो तक, तो जाहिर सी बात है अभी तो वो आया ही नहीं है, 200 मिलियन ईयर अगो तक ये पूरी की पूरी पृथ्वी दो पार्ट पे डिवाइडेड थी। एक जो पार्ट था ये पार्ट लैंड वाला पार्ट था और उसके बाद जो ये वाला पार्ट था ये वाटर वाला पार्ट था। इस लैंड वाले पार्ट को पेंजिया कहा जाता था और इस वाटर वाले पार्ट को पैंथलासा कहा जाता था। ठीक है, कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर, पर्मियन टाइम पीरियड पर फिर हमें क्या देखने को मिलता है कि ये जो पेंजिया वाला पार्ट है ये फर्दर क्या होगा, इसका डिवीजन होगा।
ठीक है, और इस पेंजिया के डिवीजन के बाद आज हमें प्रेजेंट डे पर अलग-अलग कॉन्टिनेंट और अलग-अलग कॉन्टिनेंट पर अलग-अलग कंट्रीज हमें देखने को मिलते हैं। क्लियर है? ये बहुत ही बेसिक सी जानकारी है। लेकिन ये जो आप पार्ट देख रहे हैं पेंजिया, क्या ये अचानक से टूटा होगा कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर? अचानक से इसमें फोर्स लगे होंगे, अचानक से ये टूटकर अलग-अलग हुआ होगा? नहीं, अचानक से कुछ भी नहीं होता। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जरूर नोटेबल हमें ब्रेकेज देखने को मिलेगा कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर, बट बिफोर that कुछ ना कुछ फोर्स इस पेंजिया पर लग रहे होंगे जो इस पेंजिया को तोड़ने में अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे होंगे। क्लियर है? मतलब कि फोर्सेस लग रहे थे काफी लंबे टाइम पीरियड से, भले उसका आउटकम और रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा लेटर पीरियड पर, लेटर एरास पर। क्लियर है? तो इसी आधार पर अब आप ये समझिए कि फोर्स लग रहा था पेंजिया पर, और इस पेंजिया पर फोर्स जब लग रहा था तब हमें क्या देखने को मिलता है कि वो वाला पेंजिया का पार्ट जहां टूटकर इंडिया बनता है उस पार्ट पर हमें थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट्स टकराते हुए देखने को मिलते हैं। ठीक है, अभी ये पूरा का पूरा इंडिया अलग नहीं हुआ है, ये पेंजिया में ही जुड़ा हुआ है, पेंजिया के अंदर ही है, लेकिन कुछ यहां पर कोलिजन हुए हैं उसी पेंजिया के अंदर में ही। अभी टूटकर सेपरेटली इंडिया अलग नहीं हुआ है, पेंजिया में ही है इंडिया, और वो जो इंडिया का पार्ट है, जो इंडिया का प्लेट है जो आगे टूटने वाला है, उसमें कुछ यहां पर फोर्सेस लगे, और फोर्सेस जब लगे तो थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट्स का टकराव हुआ। प्रोटोकॉन्टिनेंट्स मतलब क्या हुआ कि काफी पुराने कॉन्टिनेंट्स, और वो कैसा टकराव हुआ, कुछ इस तरीके से। क्लियर है? एक प्रोटोकॉन्टिनेंट था अरावली प्रोटोकॉन्टिनेंट, ठीक, एक प्रोटोकॉन्टिनेंट था ये वाला जिसे कहा जाता है सिंहभूम प्रोटोकॉन्टिनेंट, और ये सदर्न साइड में जो प्रोटोकॉन्टिनेंट था इसे कहा जाता है धारवाड़। ठीक है, तो हम क्या देखते हैं, हम ये देखते हैं कि ये थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट्स क्या होंगे, आपस में आकर एक दूसरे से टकरा रहे हैं। ठीक है, छोटे-छोटे कॉन्टिनेंट हैं इंडियन प्लेट में, ये आपस में आकर टकरा रहे हैं, कोलिजन हो रहा है। क्या हो रहा है? Collision of three protocontinents, that is Aravalli, Dharwar and Singhbhum. ये थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट आकर टकराए। ये तो इवेंट हुआ। इंपैक्ट क्या होगा? इस कोलिजन की वजह से इनके जो जॉइंट्स होंगे, इस जॉइंट्स पर हमें फोल्डेड माउंटेन्स देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ हमें कुछ रिवर के कोर्सेज भी देखने को मिलते हैं। क्या कहा मैंने कि ये जो आपका कोलिजन हुआ, इस कोलिजन पर आपको फोल्डेड माउंटेन्स बनते हुए भी दिखेंगे और कुछ रिवर कोर्सेज भी आपको बनते हुए दिखेंगे। तो सबसे पहले तो हम यही समझ लेते हैं कि what do you mean by folded mountains, folding का मतलब क्या। तो चलिए फोल्डिंग समझ लेते हैं पहले। देखिए, जब दो प्लेटें एक दूसरे की तरफ आती हैं, ठीक है, ये मान लेते हैं कि दो प्लेट है और एक प्लेट आपको यहां पर, एक प्लेट आपको इस डायरेक्शन पे आता हुआ दिख रहा है और एक प्लेट आपको इस डायरेक्शन पर आता हुआ दिख रहा है। मतलब इन दोनों प्लेट की जो मूवमेंट है क्या है, एक दूसरे की तरफ है, ठीक है। फिर जब इन दोनों प्लेट्स का क्या होगा, कोलिजन होगा, ये दोनों प्लेट्स आपस में आकर क्या हो गए, टकरा गए। तो जब ये टकराएंगे तो जो टकराने वाला पार्ट है उसका क्या होगा, उसकी फोल्डिंग होगी, फोल्ड होंगे वो। जब टकराएगा लैंड पार्ट तो क्या होगा, उनकी फोल्डिंग होगी। और फोल्ड जब होगा तो फोल्डेड पार्ट क्या होगा, अपर साइड में वो अपलिफ्ट होगा। और जो ये अपर साइड में अपलिफ्टमेंट होता है, यही आगे चलकर आप इसे ही क्या कहते हैं, फोल्डेड माउंटेन्स, ठीक है, आप इसे क्या कहते हैं, फोल्डेड माउंटेन्स। जब दो कन्वर्जेंट प्लेट, कन्वर्जेंट प्लेट कहने का मतलब कन्वर्ज होने वाले प्लेट्स, ऐसे ही डाइवर्जेंट प्लेट भी होंगे, उसकी भी कहानी यहां पर आएगी इस वीडियो पर, तो धैर्य बनाकर रखिए, ठीक है। तो जब two convergent plates collided with each other, तो बीच वाला पार्ट विल गेट फोल्डेड और हमें जो माउंटेन मिलेगा उसे आप क्या कहेंगे, फोल्डेड माउंटेन, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि जब अरावली, सिंहभूम और धारवाड़ जैसे थ्री प्रोटोकॉन्टिनेंट आपस में टकराएंगे तो हमें क्या देखने को मिलेगा, फोल्डेड माउंटेन्स देखने को मिलेंगे। और वो कौन-कौन से फोल्डेड माउंटेन्स होंगे तो जरा उस पर भी हम बात कर लेते हैं। जहां-जहां हमें ये कोलिजन देखने को मिला वहां पर आप देखें कि एक प्लेट, एक आपको फोल्डेड माउंटेन कौन सा दिख रहा है, दैट इज अरावली, राजस्थान में, ठीक है। गुजरात से दिल्ली तक फैला हुआ माउंटेन है ये अरावली, ठीक है। एक आपको दिखेगा विंध्यन, विंध्यन के सदर्न साइड में आपको दिखेगा सतपुड़ा और ईस्टर्न साइड पर आपको क्या दिखेगा, छोटा नागपुर। तो आप क्या बताएंगे कि जब ये कोलिजन हुआ तो फोल्डेड माउंटेन्स बने। फोल्डेड माउंटेन कौन-कौन से, तो अरावली माउंटेन, ठीक है, विंध्यन एंड सतपुड़ा माउंटेन।
और छोटा नागपुर का पठार या फिर छोटा नागपुर प्लेट्यू। तो ये हमें फोल्डेड माउंटेन्स यहां पर बनते हुए दिख गए। ये इंपैक्ट पड़ा इस सिलुरियन पीरियड पर कोलिजन का, क्लियर है। और अगला जो इंपैक्ट हमें देखने को क्या मिलता है, दैट इज रिवर कोर्सेज। देखिए जब कोलिजन होगा तो एक पार्ट जब क्या होगा, ऊपर की ओर उठेगा, तो जहां जॉइंट होगा तो जॉइंट पर आपको कुछ डिप्रेशन सा दिखेगा, एक गड्ढे जैसा दिखेगा। जनरली फोल्डिंग कैसी होती है, फोल्डिंग ऐसे होती है, ठीक है। तो ये आपको फोल्डेड माउंटेन दिख गया और ये आपको क्या दिख रहा है, ये डिप्रेशन दिख रहा है। इस डिप्रेशन मतलब जमीन का हिस्सा धंसा हुआ, और इस डिप्रेशन पर जब पानी आकर गिरेगा तो क्या होगा, इस डिप्रेशन को अपना रिवर कोर्स बनाकर नदियां बहने लगेंगी, रिवर फ्लो करने लगेंगी। क्लियर है। तो इसका एग्जाम्पल आप यहां पर क्या देखेंगे, तो जरा इस पर भी बात कर लेते हैं। तो क्या हुआ, फोल्डेड माउंटेन बने और रिवर कोर्सेज भी यहां पर डेवलप होते हुए दिखते हैं। तो देखिए इसी जॉइंट्स पर आपको क्या दिखेगा, एक रिवर बहता हुआ, और ये रिवर कौन सा है, नर्मदा। सतपुड़ा के सदर्न साइड पर आपको ये रिवर बहता हुआ दिखेगा, वो क्या नाम है, तापी। क्लियर है। तो इस तरीके से हमें कुछ यहां पर रिवर कोर्सेज भी बनते हुए दिखते हैं। तो फिजिकल मैप ऑफ इंडिया जब आप देख रहे हैं तब आप एक इंट्रोडक्टरी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच गया, आपको मालूम चल गया कि Aravalli, Vindhyan, Satpura Silurian time period पर या फिर पेलोजोइक टाइम पीरियड पर बने हुए हैं, और ये एग्जाम्पल है फोल्डेड माउंटेन्स के। क्लियर है। तो ये हमने समझ लिया। समय की घड़ी आगे बढ़ी, ठीक है। समय रुकता तो नहीं है ना, इनके लिए ना मेरे लिए ना आपके लिए रुकेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसलिए समय का सदुपयोग करना बहुत जरूरी है। चलिए, तो इस तरीके से आपने क्या देख लिया, सिलुरियन टाइम पीरियड पर इंडिया पर कुछ इंपैक्ट पड़े, समय की घड़ी आगे बढ़ी, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं उसी पेलियोजोइक एरा के कार्बोनिफेरस पीरियड पर, जिसका जो टाइम ड्यूरेशन था वो कितना था, 354 million year ago to 290 million year ago. और इस समय क्या होता है, इंडिया के परिप्रेक्ष्य में नहीं, पूरे दुनिया के परिप्रेक्ष्य में एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, और वो क्या होता है, पेंजिया टूट जाता है। क्लियर है। ये आप देख रहे होंगे, ये पूरी की पूरी पृथ्वी है, अर्थ है, और ये जो लैंड वाला पार्ट आप यहां पर देख रहे हैं, ये लैंड वाला पार्ट क्या है, इट इज पेंजिया। ठीक है, सारे कॉन्टिनेंट एक साथ एक जगह पर रखे हुए हैं। और ये जो आप वाटर वाला पार्ट देख रहे हैं ब्लू कलर में, दैट इज पैंथलासा। ठीक है, तो इस कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर हमें क्या देखने को मिलेगा, कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर दिखेगा कि ये पूरा का पूरा पेंजिया ब्रेक हो जाता है दो पार्ट में। क्लियर है, एक पार्ट क्या बनेगा, गोंडवाना लैंड, ठीक है, एक और एक पार्ट क्या बनेगा, लॉरेशियन प्लेट, और इसे ही आप क्या कह सकते हैं, अंगारा लैंड भी आप इसे कह सकते हैं, अंगारा लैंड। ठीक है, चलिए, तो ये दो पार्ट में क्या हुआ, पेंजिया का ब्रेक हुआ, पेंजिया ब्रेक हुआ। जो सदर्न वाला पार्ट बना, जो सदर्न वाला पार्ट आपको यहां पर देखने को मिल रहा है, ये क्या बनता है, ये गोंडवाना लैंड। और जो आपको नदर्न वाला पार्ट देखने को मिल रहा है वो क्या बनता है, लॉरेशिया या फिर अंगारा लैंड। तो आप ये भी समझ सकते हैं कि जब हम हेमिस्फीयर पर देखें तो जो सदर्न कॉन्टिनेंट्स होंगे, सदर्न कॉन्टिनेंट में सिचुएटेड कंट्रीज होंगे, वो गोंडवाना लैंड के पार्ट हैं। और जो आप यूरोप देखते हैं या फिर नदर्न हेमिस्फीयर पर जो कंट्री मेजरली आप देखते हैं वो किसके पार्ट हैं, तो वो पार्ट है, मेजरली कह रहा हूं मैं, सारे के सारे कंट्री नहीं, मेजरली, मेजरली वो किसके पार्ट है, तो वो पार्ट है किसके, लॉरेशिया या फिर अंगारा लैंड के। तो कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर यह कहानी होती है। कार्बोनिफेरस के बाद कौन सा टाइम पीरियड आएगा, तो यस पर्मियन टाइम पीरियड आएगा। और इस पर्मियन टाइम पीरियड पर इंडिया में कुछ और इवेंट होते हैं और इंडिया में कुछ और इंपॉर्टेंट इंपैक्ट देखने को मिलता है। तो क्या हुआ था पर्मियन पीरियड पर, देखिए सबसे पहले तो इसका आप ड्यूरेशन देखें तो 290 मिलियन ईयर अगो टू 248 मिलियन ईयर अगो तक का इसका ड्यूरेशन है। इस पर्मियन टाइम पीरियड पर सिंहभूम रीजन पर, सिंहभूम आपने कहां पर देखा था, याद करिए that protocontinent at eastern part of India, ठीक है, वहां पर आपको सिंहभूम प्रोटोकॉन्टिनेंट दिखा था। उस प्रोटोकॉन्टिनेंट पर हमें क्या देखने को मिलता है, फॉल्टिंग देखने को मिलता है। अब बात यह आती है कि फोल्डिंग तो हम समझे थे, व्हाट इज फॉल्टिंग? देखिए जब दो प्लेट्स आपस में आकर टकराते हैं, कन्वर्जेंट प्लेट्स होते हैं, तो उनके बीच में कोलिजन होता है। कोलिजन जहां पर होगा वहां पर हमें फोल्डिंग देखने को मिलता है जनरली। अब अगर ठीक इसी तरीके से कोई एक प्लेट में अपोजिट डायरेक्शन पर फोर्स दिखे तो क्या होगा, दोनों प्लेट्स एक दूसरे से अलग हो जाएंगे या फिर डाइवर्जेंट हो जाएंगे। क्लियर है? तो इस तरीके से अब इसे देखने की कोशिश करिए। ये एक प्लेट है समझ लीजिए, ठीक है, और इस प्लेट पर आप क्या देख रहे हैं कि अपोजिट डायरेक्शन पर हमें फोर्स लगता हुआ दिख रहा है, ठीक है, ये आपको फोर्स देखने को मिला, मतलब कि टेंसाइल फोर्स यहां पर एक्ट कर रहे हैं, टेंशन क्रिएट हो रहा है। ये प्लेट्स के दोनों हिस्से पर अलग-अलग डायरेक्शन पर फोर्स लग रहे हैं। तो होगा क्या कि जो इस तरीके का प्लेट है, इस साइड में जो डायरेक्शन पर जो फोर्स लग रहा है वो प्लेट इस तरफ खसकेगा और इस तरफ खसकेगा ये वाला प्लेट जिसके फोर्स की डायरेक्शन उस तरफ है, ठीक है। तो ये प्लेट्स क्या हो गए, एक दूसरे से अलग हो गए। लेकिन जो सेंटर वाला पार्ट था, सेंटर वाला पार्ट था वो क्या होगा, सेंटर वाला पार्ट धंस जाएगा नीचे की ओर। देखिए एक प्लेट है, उसके दो, दो डायरेक्शन पर फोर्स लग रहे हैं, तो दोनों क्या हुए, आपस में एक दूसरे से क्या हो गए, अलग हो गए। लेकिन जो सेंटर वाला पार्ट है, जो इन दोनों के सपोर्ट पर एक सिमिलर प्लेट बना हुआ था, वो क्या होगा, नीचे की ओर धंस जाएगा। इसे ही क्या कहा जा रहा है, फॉल्टिंग। और इस फॉल्टिंग की वजह से जो ये वैली क्रिएट हुआ, ये वैली बना। वैली क्या होता है, माउंटेन्स, माउंटेन्स के बीच में जो हमें दबा हुआ पार्ट दिखता है, जो डिप्रेशन दिखता है, उसे हम जनरली वैलीज कहते हैं। ठीक है, उठे हुए पार्ट के बीच में दबा हुआ पार्ट, दैट इज वैली। तो ये हो गया फॉल्टिंग, और फॉल्टिंग की वजह से जो हमें यहां पर वैली बनता हुआ दिखता है उसे आप क्या कहते हैं, रिफ्ट वैली। क्लियर है? तो सिंहभूम रीजन पर हमें कुछ इसी तरीके का इवेंट होता हुआ दिखता है। उससे होगा क्या, उससे होगा ये, अच्छा सिंहभूम क्षेत्र में ही हमें क्या दिख रहा है, तो छोटा नागपुर का प्लेट्यू दिख रहा है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया फॉल्टिंग। अब इसकी वजह से इंपैक्ट क्या आएगा? इंपैक्ट ये आएगा कि इस जगह पर, इस सिंहभूम वाले रीजन पर हमें सेडिमेंटेशन ऑफ वेजिटेशन देखने को मिलता है। पेड़ पौधे और जानवरों का सेडिमेंटेशन हो जाएगा। देखिए क्या होगा, पेड़ पौधे हैं जमीन के ऊपर, प्लेट्स क्या हुए, एक दूसरे से अलग हुए, बीच वाला पार्ट धंस गया, तो बीच वाला पार्ट जब नीचे की ओर जाएगा, धसेगा, तो इसमें जो पेड़ पौधे हैं वो भी क्या होंगे, नीचे की ओर जाएंगे। और एक लंबे टाइम पीरियड पर फिर क्या होगा, यहां पर फिलिंग होगी और ये जो पेड़ पौधे हैं, ये जो वेजिटेशन है, ये जमते रहेंगे, इनका सेडिमेंटेशन होता रहेगा, layer by layer, layer by layer क्या होगा, ये नीचे की ओर दबते जाएंगे, नीचे की ओर ये जाते जाएंगे, एक लेयर बनता जाएगा। और ये जो वेजिटेशन का सेडिमेंटेशन नीचे की ओर चला गया, जो सेडिमेंटेशन हुआ, यही सेडिमेंटेशन आज प्रेजेंट डे पर हमें कौन सा मिनरल सोर्स देता है, तो ये हमें कोल प्रोवाइड करता है। So it is the reason for Chota Nagpur region being coal rich region. Clear है? यही कारण है जिसकी वजह से छोटा नागपुर वाला एरिया, सिंहभूम वाला एरिया, वहां पर हमें कोल रिजर्व्स देखने को मिलते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब इस वजह से और कुछ हुआ तो इस वजह से हमें और कुछ रिवर कोर्सेज बनते हुए दिखते हैं। चलिए यहां पर हम देखते हैं, ये छोटा नागपुर वाला एरिया है, ठीक है, it is Chota Nagpur plateau region. यहां पर हमें क्या देखने को मिला, कोल, क्योंकि वेजिटेशन का क्या हुआ, सेडिमेंटेशन। अब हमें यहां पर उस फॉल्टिंग की वजह से ही एक रिवर फ्लो होता हुआ दिखेगा, और इस रिवर को आप किस नाम से जानते हैं, दामोदर रिवर। ठीक है, दामोदर रिवर भी रिफ्ट वैली को फॉलो करके बहने वाला रिवर है, लाइक नर्मदा।
क्लियर है? कई जगहों पर महानदी नदी को भी रिफ्ट वैली फॉलो करके बहने वाली नदी ही कहते हैं, बट इसका बहुत ज्यादा ऑथेंटिक सोर्स हमें देखने को नहीं मिलता। क्लियर है? तो क्या हुआ पर्मियन टाइम पीरियड पर? फॉल्टिंग हुआ सिंहभूम वाले रीजन पर, इंपैक्ट किया हुआ, रिवर कोर्सेज बने दामोदर रिवर का, और हमें वेजिटेशन का सेडिमेंटेशन देखने को मिला, जिसकी वजह से छोटा नागपुर वाला एरिया जो है वो कोल रिजर्व रिच रीजन बन जाता है। पर्मियन खत्म हुआ, कौन सा? तो पर्मियन के खत्म होते ही पैलियोजोइक एरा खत्म हो जाता है। उसके बाद अगला एरा आता है that is Mesozoic. और मेसोजोइक पर आपने क्या-क्या देखा था? Triassic, Jurassic and Cretaceous. तो चलिए अब हम देखते हैं कि मेसोजोइक टाइम पीरियड पर क्या-क्या हुआ था। तो ट्रायसिक टाइम पीरियड पर तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं हुआ था इंडिया के परिप्रेक्ष्य में, बट जब हम आगे बढ़ते हैं और जुरासिक टाइम पीरियड देखते हैं जिसका ईयर हमें देखने को मिलता है 205 million year ago to 142 million year ago. ठीक है, हाँ ये वही वाला टाइम पीरियड है जहां पर हमें डायनासोर्स के हिस्ट्री देखने को मिलते हैं। ठीक है, जुरा नाम का एक पर्वत है, एक पहाड़ है, माउंटेन है स्विट्जरलैंड पर, और वहीं पर हमें डायनासोर्स के फॉसिल्स देखने को मिलते हैं। और इसीलिए ये जुरा जो माउंटेन है उसी जुरासिक टाइम पीरियड पर हमें देखने को मिलते हैं, और इसी जुरासिक पर नाम पर बेस्ड कई सारे डायनासोर के मूवीज भी आपने देखे होंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन क्या इंडिया में थे क्या डायनासोर? तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया में क्या हुआ था इस डायनासोर वाले टाइम पीरियड पर वो हम समझते हैं। ट्रांसग्रेशन ऑफ ओशन हुआ था इंडिया में। क्लियर है, जो इंडिया का रीजन है वहां पर हम क्या देखते हैं कि ये है आपका गुजरात वाला रीजन। ठीक है, और इस गुजरात वाले रीजन पर हम क्या देखते हैं इस, अ, जुरासिक टाइम पीरियड पर कि ये जो रीजन है गुजरात वाला, जो कच्छ रीजन है, यहां पर हम ये देखते हैं कि ये जो ओशियंस है, ओशियंस के पानी जो थे वो क्या हुए, इस लैंड के ऊपर चले आए, इनको कवर कर लिया, ट्रांसग्रेशन हुआ ओशियन का। ठीक है, और एक काफी लंबे टाइम पीरियड तक ये ओशियन ने इस पूरे एरिया को कवर करके रखा हुआ था। अब जिस वजह से क्या होगा, तो सबसे पहले तो अगर ओशन का पानी काफी लंबे टाइम पीरियड तक यहां पर है, इसका मतलब क्या है कि ओशन का जो नमक होगा वो भी इस लैंड पर रह जाएगा। एक टाइम पीरियड बाद ये जो ओशन थे वो वापस भी आ गए। ठीक है, तो जब तक यहां पर ओशन का पानी था तब तक हम क्या देखते हैं कि यहां पर सॉल्ट का डिपोजिशन आज हमें प्रेजेंट डे पर देखने को मिलता है। ठीक है, अब इसी रीजन पर आपने क्या देखा है, आपने रन ऑफ कच्छ भी देखा है। क्लियर है, हाँ ये वही रन ऑफ कच्छ है जहां से बिलोंग करते हैं जेठालाल। क्लियर है? एक बार इसी रन ऑफ कच्छ में, मतलब कि ये जेठालाल जी क्या हुए, यहाँ पतंग उड़ाने गए थे मकर संक्रांति पर, और ये बहुत दूर तक फैला हुआ कभी ना खत्म होने वाला सफेद भूमि कहा जाता है इसे, ठीक है, पूरा व्हाइट व्हाइट लैंड दिखता है। तो जेठालाल यहाँ पर गए थे, व्हाइट व्हाइट, अ, पूरा लैंड दिख रहा था, पता नहीं चला कि कहाँ पर इंडिया का बॉर्डर खत्म होता है और कहाँ पर पाकिस्तान का शुरू होता है। ऊँट पर बैठे थे और ऊँट को तो बॉर्डर पता नहीं होता क्योंकि ये तो सिर्फ इंसानों को पता होता है। तो ऊँट क्या किया, चला गया पाकिस्तान, पाकिस्तान चले गए, जेठालाल अरेस्ट हो गए और एक लंबी कहानी चली इस जेठालाल को छुड़ाने की, ठीक है। तो ये क्या एग्जाम पर आएगा, नहीं आएगा, तो क्यों बताया गया, समझने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सॉल्ट का डिपोजिशन हुआ इस वाले लैंडफॉर्म पर और यहां पर हमें रन ऑफ कच्छ आज देखने को मिलता है, ठीक है। अब ओशियन जब यहां पर आया, कवर किया हुआ था, तो ओशियन के जो ऑर्गेनिजम्स थे उनके क्या फॉसिल्स यहां पर नहीं इकट्ठा हुए होंगे क्या? बिल्कुल हुए होंगे, उनके फॉसिल्स इकट्ठा हुए होंगे और उनके फॉसिल्स की वजह से हमें ऑयल रिजर्व्स भी देखने को मिलते हैं इस रीजन पर। तो आपको यहां पर रन ऑफ कच्छ के साथ साथ में और क्या देखने को मिलेगा, आपको इस रीजन पर ऑयल रिजर्व्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये गुजरात और मुंबई के ऑफशोर वाले एरिया पर आपको ऑयल रिजर्व देखने को मिलते हैं। Reason behind this is transgression of ocean during time period of Jurassic period. Clear है? तो ये कारण बना किस चीज का, रन ऑफ कच्छ का, ट्रांसग्रेशन हुआ तो ओशियन का। समय आगे बढ़ा, ठीक है। अब हम जुरासिक के बाद कहां पहुंचेंगे, क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर। क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर इंडिया के रिस्पेक्ट में मेजर इवेंट, बहुत बड़ा मेजर इवेंट। अभी तक इंडिया जो है वो गोंडवाना लैंड से चिपका हुआ था, ठीक है। और अब इंडिया क्या होने वाला है, इस गोंडवाना लैंड से ये इंडिया पिंक कलर का आजाद होने वाला है। और आजाद होने के बाद ये इंडियन प्लेट अपनी नॉर्थवर्ड मूवमेंट जारी कर देगा अपने नॉर्थवर्ड जर्नी के लिए, ठीक है। तो इस टाइम पीरियड पर हमें क्या देखने को मिलता है, क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर इंडिया गोंडवाना लैंड से अलग होगा और इंडियन प्लेट का क्या होगा, नॉर्थवर्ड मूवमेंट शुरू हो जाएगा। सिर्फ इतना नहीं, इसके अलावा भी कुछ होगा। अलावा क्या होगा कि जब ये इंडियन प्लेट नॉर्थवर्ड मूवमेंट पर आगे बढ़ेगा तो इसी टाइम पीरियड पर, इसी क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर हमें यहां पर इस रीजन पर एक आइलैंड देखने को मिलता है जिसे क्या कहा जाता है, रीयूनियन आइलैंड, ठीक है। इसे यहां पर ड्रॉ कर देते हैं। क्या देखने को मिलता है, रीयूनियन आइलैंड, ठीक है। और ये रीयूनियन जो आइलैंड है इसके स्पेशल फीचर क्या है, स्पेशल फीचर इसके ये हैं कि Reunion island is a kind of volcanic island.
मतलब कि ज्वालामुखी फट रहे हैं, वोल्केनो इरप्शन हो रहे हैं, वोल्केनिक इरप्शन हो रहे हैं। तो इंडियन प्लेट जब जाएगा, नॉर्थवर्ड मूवमेंट करेगा, नॉर्थवर्ड जर्नी करेगा, तब क्या होगा, रीयूनियन आइलैंड के ऊपर से ये इंडियन प्लेट कुछ समय के लिए गुजरेगा। कुछ समय कहने का मतलब जियोलॉजिकल टाइम स्केल आप कह रहे हैं लाखों साल, ठीक है। अब रीयूनियन आइलैंड पर जब लाखों साल तक इंडियन प्लेट होगा तो वोल्केनिक इरप्शन तो हो ही रहा था, तब क्या होगा कि इंडियन प्लेट पर ये रीयूनियन आइलैंड की वजह से वोल्केनिक इरप्शन आएंगे, लावा आएंगे और इंडियन प्लेट पर इन लावा जो इरप्टेड हुए हैं उनका फैलाव होगा, ठीक है। और यही erupted lava later on after solidification एक नए प्रकार का लैंडफॉर्म इंडिया में बनाएंगे, जिसे आप क्या कहते हैं, दक्कन ट्रैप। आप ये समझ सकते हैं कि जो आपका सदर्न स्टेट्स हैं वो सदर्न स्टेट्स कौन से स्टेट पर आते हैं, जनरली दक्कन ट्रैप पर आते हैं, ठीक है। तो दक्कन ट्रैप बनता हुआ देखने को मिलता है, ठीक है। एक और खास बात, जब इंडियन प्लेट अपनी मूवमेंट शुरू कर दिया था तब इंडियन प्लेट का ये जो वेस्टर्न वाला पार्ट है, वेस्टर्न वाला पार्ट, यहां पर क्रैक्स डेवलप होते हैं, ठीक है। यहां पर क्रैक्स डेवलप होंगे इस वेस्टर्न वाले पार्ट पर, और ये जो क्रैक्स डेवलप हुए, ये क्रैक्स डेवलप होने के बाद ये वाला पार्ट, वेस्टर्न वाला पार्ट इंडिया से क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। और क्या करेगा, ये जो वेस्टर्न पार्ट है चला जाएगा अफ्रीका के पास, और अफ्रीका के पास पहुंचते ही वहां पर रुक जाएगा, और आज आप उसे मेडागास्कर के तौर पर जानते हैं, ठीक है। तो क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर क्या क्या हुआ, इंडियन प्लेट गोंडवाना लैंड से अलग हुआ और नॉर्थवर्ड जर्नी शुरू कर दिया, ठीक है। रियूनियन आइलैंड के ऊपर से गुजरते हुए वोल्केनिक इरप्शन हुआ, और जो वोल्केनिक इरप्शन का लावा का जो सॉलिडिफिकेशन हुआ उसी की वजह से दक्कन ट्रैप बना, ठीक है। और फिर उसके बाद हमने क्या देखा, वेस्टर्न पार्ट टूटकर अलग हुआ। इस वजह से जो वेस्टर्न घाट का वेस्टर्न वाला पार्ट होगा उसके स्लोप काफी स्टीप होंगे, तीखी ढाल होगी। इसी वजह से पेनिनसुलर प्लेटू का जो स्लोप है वो वेस्ट टू ईस्ट भी बना हुआ है। हिमालय का जो फॉर्मेशन है वो भी एक रीजन है, बट ये भी एक रीजन है, जिसकी वजह से हमें पेनिनसुलर इंडिया पर जो मेजर रिवर्स दिखते हैं वो भले उनका origin western part of India से होता है, बट वो ईस्ट की तरफ फ्लो करते हुए बे ऑफ बंगाल पर जाकर मिलती है। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको ये चीजें बताई जा रही है ताकि आगे जो भी डेवलपमेंट्स होंगे फर्दर टॉपिक्स में आपको ये सारी चीज कनेक्ट करने में हेल्प करेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये क्रिटेशियस टाइम पीरियड में पूरी कहानी चली। आगे बढ़ते हैं, सेनोजोइक टाइम पीरियड आएगा, और सेनोजोइक टाइम पीरियड के, सेनोजोइक एरा के टर्शरी टाइम पीरियड पर हमें क्या देखने को मिलेगा, Collision of Indian plate and Eurasian plate. India plate का क्या हुआ था? नॉर्थवर्ड मूवमेंट शुरू हो गया था, नॉर्थवर्ड मूवमेंट जारी हो चुका था, और इस टाइम पीरियड पर, टर्शियरी पीरियड पर हमें इस इंडियन प्लेट का इस यूरेशियन प्लेट्स के साथ क्या देखने को मिलता है? कोलिजन, टकराव, कंप्रेशन फोर्स होगा, स्क्वीजिंग होगी, ठीक है। और जब ये कंप्रेशन होगा, स्क्वीजिंग होगी, दो प्लेट्स टकराएंगे तो क्या होता है? फोल्डिंग होता है। फोल्डिंग होगा तो क्या होगा? एक माउंटेन बनेगा। उस माउंटेन को आज आप किस नाम से जानते हैं? Himalaya. Himalaya is example of youngest and highest folded mountain, इसीलिए कहा जाता है, ठीक है। तो हिमालय क्या हुआ? हिमालय फॉर्म हुआ कब? तो ये टर्शियरी टाइम पीरियड पर। क्लियर है? उसके बाद लास्ट, अब हिमालय बन गया, हिमालय से कुछ रिवर्स भी फ्लो कर रही हैं, ठीक है, हिमालय से कुछ रिवर्स भी फ्लो कर रही हैं, हिमालयन रिवर्स जिसे आप कहते हैं। अब ये जब रिवर्स फ्लो करेंगी तो अपने साथ क्या करेंगी? सेडिमेंट्स कैरी करेंगी, कंकड़ पत्थर कैरी करेंगी, और एक जगह पर ले जाकर क्या करेंगी? इन सेडिमेंट्स का डिपोजिशन करेंगी। जब रिवर वाटर के पास में इतना फोर्स ना हो कि इन सेडिमेंट्स को आगे कैरी फॉरवर्ड कर सके, तो ये सेडिमेंट्स को क्या करेंगे? डिपॉजिट कर देंगे। और इस डिपोजिशन की वजह से एक नए प्रकार का लैंडफॉर्म बनेगा इंडिया पर, और वो नए प्रकार का लैंडफॉर्म क्या बनेगा? दैट इज नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। तो सबसे लास्ट में सबसे नया क्या है? नॉर्दर्न प्लेन। क्लियर है? इसी पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था CGPSC प्रीलिम्स एग्जाम पर, ठीक है। पूछा गया था कि सबसे पुराना लैंडफॉर्म कौन सा, तो जाहिर सी बात है पेनिनसुलर इंडिया, पेनिनसुलर प्लेट्यू, ठीक है, क्योंकि आर्कियन टाइम पीरियड पर ही तो वो पेनिनसुलर या फिर इंडिया का सत्ता बना था, ठीक है। तो सबसे पुराना क्या हुआ? तो पेनिनसुलर प्लेट्यू, पांचों पार्ट में से सबसे यंग कौन सा हुआ? दैट इज नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। सेनोजोइक एरा के क्वाटरनरी टाइम पीरियड पर हमें ये, ये नॉर्दर्न प्लेन फॉर्म होता हुआ दिखता है। तो इस तरीके से आज आपने जो भी समझा इस वीडियो में, वो क्या समझा कि मेजर जियोलॉजिकल टाइम पीरियड पर ऐसे कौन से मेजर इवेंट्स हुए थे, इंसिडेंट्स हुए थे जिसका इंपैक्ट इंडिया पर पड़ा, और आज हमें वर्तमान पे इंडिया ऐसा दिखता है जैसा मैंने आपको सबसे पहले इमेज में दिखाया था, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट वीडियो पर हम फिजिकल डिवीजन के सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहले फिजिकल पार्ट पर बात करेंगे, कैटेगरी पर बात करेंगे, दैट इज नॉर्दर्न माउंटेन। क्लियर है? Thank you.